सांसद प्रफुल्ल पटेल जिले के समग्र विकास के साथ प्रति व्यक्ति उत्पादन के माध्यम से प्रत्येक नागरिक को विकास की मुख्य धारा में लाने का प्रयास कर रहे हैं। सांसद प्रफुल्ल पटेल ने जिले में श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध कराने के उद्देश्य से महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना के तहत प्रस्तावित डायवर्जन रोड को आगे बढ़ाया।
तदनुसार राज्य सरकार के योजना विभाग ने मातोश्री ग्राम समृद्धि योजना के तहत वर्ष 2022-23 में 103 पक्की सड़क कार्यों को मंजूरी दी है, जिससे गोंदिया जिले में मजदूरों को रोजगार मिलेगा। मनरेगा के तहत मान्यता प्राप्त कार्यों से विकास कार्यों में तेजी आएगी। गोंदिया और भंडारा दोनों जिले इस बात की गवाही देते हैं कि वे जिले के विकास के लिए प्रतिबद्ध हैं और उसी के अनुसार विकास को गति देने के लिए काम किया जा रहा है। सांसद प्रफुल्ल पटेल को शासकीय मेडिकल कॉलेज के प्रशासनिक भवन के लिए धनराशि प्राप्त करने और पर्यटन विकास के अंतर्गत विभिन्न तीर्थ स्थलों और पर्यटन क्षेत्र के निर्माण हेतु स्वीकृति प्राप्त करने के लिए पिछले कई दिनों से इंतजार करना होगा। प्रदेश सरकार की योजना एवं रोजगार गारंटी योजना के साथ प्रस्तावित पक्की सड़क निर्माण कार्यों के लिए ताकि जिले में ही मजदूरों को काम मिल सके। इस बीच योजना विभाग ने 29 मार्च 2022 को मातोश्री ग्राम समृद्धि पानदान रोड के तहत जिले में 103 पक्की सड़कों के निर्माण को मंजूरी दी है। इन कार्यों को महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत किया जाएगा। स्वीकृत पक्की सड़कों के माध्यम से 103 किलोमीटर प्रति एक किलोमीटर का निर्माण किया जाएगा। इससे जिले के लाखों मजदूरों को रोजगार भी मिलेगा। इसके लिए जिले के नागरिकों ने सांसद प्रफुल्ल पटेल का आभार जताया। सांसद प्रफुल्ल पटेल के प्रयासों से जिले में प्रस्तावित 103 पक्की सड़कों को मातोश्री ग्राम समृद्धि पांडन जाति योजना के तहत राज्य सरकार के योजना विभाग ने मंजूरी दे दी है। इनमें गोंदिया तालुका में 46 पक्की सड़कें, तिरोड़ा तालुका में 10 पक्की सड़कें, गोरेगांव तालुका में 12 पक्की सड़कें, आमगांव तालुका में 10 पक्की सड़कें, अर्जुनी तालुका में 12 पक्की सड़कें, सालेकसा में एक पक्की सड़कें, देवरी में तीन पक्की सड़कें और नौ पक्की सड़कें शामिल है। गोंदिया से बीसीएन न्यूज के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।